बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का Sports Yaari में। मेरा नाम है शुभेंदु पांडे। कॉमनवेल्थ गेम की अपडेट के साथ आपके साथ जुड़ चुका हूं और आज कौन-कौन से इवेंट खेले जाएंगे, किस-किस में मेडल के चांसेस रहेंगे, कब ये समय रहेगा, इसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। लेकिन उससे पहले अगर आपने Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी उससे पहले आज के इवेंट की जानकारी देने से पहले आपको कल के इवेंट की अपडेट बता देते हैं कि किन किन इवेंट में भारत को जीत मिली। उससे सबसे पहले बात करेंगे वहां पर जिस तरीके से पैरा वेटलिफ्टिंग में भारत ने गोल्ड मेडल जीता है। देर रात ये मुकाबला था और जिस तरीके से इस बार पैरा वेटलिफ्टिंग को इस बार शामिल भी किया गया था कॉमनवेल्थ गेम में, और वहां पर भारत के सुधीर ने गोल्ड मेडल जीतकर अपने आप में एक इतिहास रख दिया और ये कहीं ना कहीं ये पहला मेडल भी है। उन्होंने जो 212 केजी का बेस्ट अटेम्प्ट उन्होंने दिया, वहां पर 212 केजी का वेट उठाया। उनसे जो थोड़ी बहुत टक्कर जो मिल रही थी नाइजीरिया के जो वेट लिफ्टर थे, लेकिन वो जो आखिरी अटेम्प्ट था उनका वो उसको सही से नहीं कर पाए। बाकी यहाँ पर 212 का जो इन्होंने वजन उठाया उसके साथ इनका मेडल जो है वो पक्का हो गया। बाकी अगर हम बात करें उससे थोड़ी देर पहले जो मुकाबला हुआ था मुरली श्रीशंकर का, जिससे सबसे ज्यादा सभी को एथलेटिक्स में सबसे ज्यादा उम्मीद थी कि यहां से तो गोल्ड मेडल जरूर आएगा। जिस तरीके से वो फॉर्म में थे, हम बार बार जिक्र कर रहे थे कि जिस तरीके से उन्होंने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में उन्होंने भले से वहां पर उन्होंने मेडल नहीं जीता था, लेकिन उनकी जो परफॉर्मेंस थी उससे कहीं ना कहीं उनको मेडल के प्रबल दावेदारों में से एक माना जा रहा था। उन्होंने साबित भी किया था। क्वालिफिकेशन जो राउंड था वहां पर वो नंबर वन थे अपने हीट में, तो यहां पर भी उन्होंने सिल्वर मेडल जीता, लेकिन वो जो बराबरी का मुकाबला देखने को मिला जिस तरीके से उनकी जो बेस्ट जंप थी वो वहां पर 8.08 की थी। बाकी उनसे जो कहें कि जो नंबर वन रहे उनकी भी बेस्ट जंप यही थी। लेकिन मामला ये हुआ कि जो जब आप लॉन्ग जंप में हम देखते हैं कि जब आप बराबरी पर मामला आ जाता तो वहां पर जो आपकी दूसरी बेस्ट अटेम्प्ट होती है उसको काउंट किया जाता है, वहां पर मुरली श्रीशंकर पिछड़ गए। बाकी यहां पर अगर हम बात करें तो बहामास के जो जंपर थे उन्होंने इस मुकाबले को जीता और एक थोड़ी सी गलती जरूर वहां पर यह हुई कि जो इनका एक और अटेम्प्ट था जो फाउल हो गया था, वहां पर भी तकरीबन आठ से ऊपर ही इन्होंने आठ मीटर से ऊपर ही छलांग लगाई थी, पर वो फाउल हो गया था। तो ये अच्छी खबर जरूर थी कि वहां पर हमें चलो सिल्वर मेडल ही मिल गया। तो लॉन्ग जंप पे हमें सिल्वर मिला, पैरा वेटलिफ्टिंग में हमें गोल्ड मिला, मेडल तो हमें दो ही मिले कल, लेकिन इसके अलावा जो खुशखबरियां सारी थी वो ये थी हमने बॉक्सिंग में अपने सारे मुकाबला जीतकर चार मेडल कंफर्म कर लिए, यानी कि ये चार मेडल हमारे जो उनकी कलर हैं वो अभी तो डिसाइड नहीं है, गोल्ड आएंगे, सिल्वर आएंगे या ब्रॉन्ज होंगे, पर हाँ चार मेडल जरूर कंफर्म है। तो वहां पर आप देखिए शुरुआत में अमित पंघल ने अपना मुकाबला जीता, उसके बाद हमने देखा जैस्मीन ने भी अपने मुकाबला जीता, इसके बाद देखिए सागर और लास्ट में अगर हम कहें रोहित टोकस ने भी अपने मुकाबले जीतकर आगे के लिए क्वालिफाई किया। तो ये अच्छी खबर थी बॉक्सिंग से, बॉक्सिंग के। अगर इसके अलावा हम बात करें जिस तरीके से बैडमिंटन की अगर हम बात करें तो बैडमिंटन में भी वहां पर आप पीवी सिंधु ने अपना मुकाबला जीता, एक तरफा अंदाज में उन्होंने जीत हासिल की। इसके अलावा श्रीकांत को भी जीत मिली, लक्ष्य सेन का मुकाबला बैडमिंटन में जो था उन्होंने भी जीत के आगे के लिए क्वालिफाई किया आज। और उसके अलावा अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी निराशा ये ज़रूर रही कि अश्विनी पोनप्पा वो अपना मुकाबला हार गई। तो बैडमिंटन में ये था कि भाई तीन जो आपके खिलाड़ी थे इन्होंने अपने अपने मुकाबले जीते। बाकी की अगर हम बात करें तो जिस तरीके से वहाँ पर स्क्वॉश में दीपिका पल्लिकल आगे बढ़ी, इसके अलावा चाहे वो अनाहत ने भी मुकाबला जीता, तो ये सारे मुकाबले थे। भवीना पटेल का भी आज मुकाबला है, वो उन्होंने भी कल मुकाबला अपना जीता था। बाकी हॉकी की बात करें तो वहाँ पर भी मेंस टीम ने पहले से ही फाइनल में जगह पक्की कर ली थी, पर उन्होंने भी वेल्स को एक अच्छे मार्जिन से मात दी। तो ये कल के मुकाबले थे जहाँ पर हमें मेडल दो मिले, पर ओवरऑल अगर देखें तो चार मेडल जो हैं वो भी जुड़ेंगे आगे चलकर। अभी हमारा जो मेडल तालिका में जो हमारा हासिल है, जो हमारे पॉइंट्स वो अभी यही हैं कि हमने 20 हमारे टोटल 20 हो रखे हैं, मेडल गोल्ड मेडल 6 हैं, लेकिन हम अभी भी सातवें स्थान पर ही हैं। उम्मीद करेंगे कि जल्द ही इस तालिका में हम और ऊपर आएँ। और उसके लिए आप जो पीछे तस्वीर देख रहे होंगे इस पर आपको जरूर खुश खुशी की लहर ज़रूर होगी, क्योंकि आज से रेसलिंग के मुकाबले शुरू हो रहे हैं, जहां पर हमारा दबदबा रहता है, हम वहां पर मेडल जीतते हैं। तो आज के इवेंट की जानकारी आपको देते हैं कि आज किन कौन कौन से इवेंट खेले जाएंगे और कब कब इनका मुकाबला होगा। तो शुरुआत करते हैं, आपको स्क्रीन पर दिखाते हैं कि आज जिस तरीके से देखिए आज जो लॉन बॉल से ही शुरुआत होती है हर दिन की तरह, आज भी Quarter-final मुकाबले में आप देखिए भारत का जो मुकाबला होगा इंग्लैंड के साथ होगा, ये मुकाबला एक बजे खेला जाएगा। इसके अलावा दूसरा जो जो मैन वहाँ पर Quarter-final मेंस का होगा वहाँ पर ये कनाडा के साथ होगा, साढ़े चार बजे ये मुकाबला होगा। तो Lawn Bowls में हम चाहेंगे जिस तरीके से men's fours इवेंट में जो सॉरी वीमेंस फोर्स इवेंट में इंडिया ने जिस तरीके से गोल्ड मेडल जीता था, ऐसे में उम्मीद करेंगे कि यहाँ पर भी गोल्ड मेडल मिले। बाकी की अगर हम बात करें इसके अलावा के जो इवेंट है उसको हम बताते हैं आपको किस तरीके से खेले जाएंगे। ये देखिए Table Tennis में यहाँ पर आप देखिए Table Tennis के जो आज के मुकाबले हैं Round of 16 में mixed doubles में आपको साथियान दिखेंगे Manika Batra के साथ, ये मुकाबला होगा दो बजे, दो बजे से ही आज Table Tennis मुकाबलों की शुरुआत है। इसके अलावा हम बात करें जो दूसरा मुकाबला Sharath Kamal Sreeja Akula का दो बजे ये मुकाबला होगा, Round of 16 का भी मुकाबला है। इसके अलावा ये मुकाबला दो बजे ये भी शुरू खेला जाएगा। इसके अलावा women's singles की बात करें तो यहाँ पर भारत की Reeth Tennison होंगी, तीन बजकर पंद्रह मिनट पर ये मुकाबला खेला जाएगा। Reeth Tennison के भी अगर हम बात करें Table Tennis में लगातार इनकी चर्चा होती रहती है कि ये उन खिलाड़ियों में से एक है जो मेडल की प्रबल दावेदारों में से एक है। इसके अलावा विमेन सिंगल की बात करें तो Sreeja Akula का मुकाबला होगा तीन बजकर पंद्रह मिनट पर वेल्स के खिलाड़ी से। तो ये Sreeja Akula की भी लगातार चर्चा हुई थी जब वो विमेंस इवेंट की बात, टीम इवेंट की बात कर रहे थे, तो वहां पर जब इन्होंने अपना मुकाबला खेला था।
इसके अलावा हम बात करें तो Manika Batra इनका मुकाबला तीन बजकर पंद्रह मिनट पर होगा। सिंगल्स इवेंट में Manika Batra आपको तीन बजे दिखेंगी, उनका सामना जो होगा वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी से होगा। इसके अलावा हरमीत देसाई का और सनील शेट्टी का मुकाबला तीन बजकर पचपन मिनट पर होगा। Round of 16 का मुकाबला men's doubles में ये दोनों खिलाड़ी आपको दिखेंगे। ये मुकाबला भी होगा अगर कहें तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होगा। इसके अलावा Round of 16 का एक और मुकाबला है, Sharath Kamal आपके साथ और साथियान आपको दिखेंगे। ये मुकाबला खेला जाएगा तीन बजकर पचपन मिनट पर। इसके अलावा राउंड ऑफ 32 का मुकाबला जो हम बात करें, विमेंस डबल्स में Manika Batra और दिव्या दिव्या आपको दिखेंगी। ये मुकाबला साढ़े चार बजे होगा राउंड ऑफ 32 का। मेंस सिंगल इवेंट में आपको Sharath Kamal सिंगल मुकाबले में आपको पाँच बज के पाँच बजे के बाद दिखेंगे। तो ये सिंगल इवेंट की बात थी। बाकी राउंड ऑफ 32 में साथियान भी आपको फिर दिखेंगे पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर उनका सिंगल इवेंट रहेगा। इसके अलावा राउंड ऑफ 32 में मैन सिंगल पे जो भारत के सनील शेट्टी का मुकाबला है पौने छः बजे, ये पाँच पैंतालीस पर ये मुकाबला खेला जाएगा। तो ये Table Tennis में आज खूब सारे मुकाबले हैं। नीचे इसके अलावा अगर हम बात करें तो आज ये पैरा Table Tennis के जो मुकाबले हैं दो बज के चालीस मिनट से वो भी शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखिए जिस तरीके से यहाँ से थोड़ा सा मेडल की उम्मीद भी बढ़ रही है पैरा Table Tennis के मुकाबलों की। दो बजकर चालीस मिनट पर आपको सोनल बेन पटेल का मुकाबला दिखेगा। ये कहें तो women's single class classes three to five का मुकाबला है, नाइजीरिया के खिलाफ उतरेंगे, इनसे भी उम्मीदें रहेंगी सोनल बेन पटेल से। इसके अलावा जो दूसरा मुकाबला इस पर ज़रूर नजर रखिएगा, भवीना पटेल जो इससे पहले ओलंपिक में भी इन्होंने मेडल हासिल किया है, ये इंग्लैंड के खिलाड़ी के साथ उतरेंगी सेमीफाइनल वन में। इनका जो मुकाबला होगा ये भी वही ढाई के बाद ही रहेगा। तो ये मुकाबले में काफ़ी उम्मीदें कि यहाँ से मेडल कहीं ना कहीं पक्का रहेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो राज अरविंदन का मुकाबला है, वो यहाँ पर उनका मुकाबला जो रहेगा वो भी सेमीफाइनल वन का ही है, वो नाइजीरिया के खिलाड़ी से। तो पैरा Table Tennis में भी हमें दो जो मुकाबले भवीना पटेल का और राज अरविंदन का यहाँ से मेडल की उम्मीद है। बाकी Table Tennis के तो आज बहुत सारे मुकाबले हैं, सारी जानकारी आपको Sports Yaari पर लगातार मिलती रहेगी, तो आप जरूर हमारे साथ जुड़िएगा। बाकी इसके अलावा अगर बात करें जो इसके बाकी के जो इवेंट है एथलेट एथलेटिक्स इवेंट में, यहाँ पर आप देखिए आज जो राउंड वन हीट टू में विमेंस सौ मीटर हर्डल्स में ज्योति आपको दिखेंगी। ये मुकाबला तीन बजे खेला जाएगा, तीन बजकर छः मिनट पर। थोड़ा बहुत टाइम, थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट इधर उधर हो सकते हैं, क्योंकि अक्सर हमने देखा है थोड़ा सा टाइमिंग का इसमें एथलेटिक्स इवेंट में इधर उधर होते रहते हैं। बाकी क्वालिफाइंग राउंड में विमेंस लॉन्ग जंप की अगर हम बात करें तो भारत के एनसी सोजन चार बज के दस मिनट पर आपको दिखेंगी। इसके अलावा राउंड वन हीट टू में मेंस फोर गुड़े फोर हंड्रेड मीटर रैली में आपको भारत के अम्बुजा जैकब, नोह निर्मल टॉम, इसके अलावा बात करें नंगनाथन पंडी और मोहम्मद अजमल और मोहम्मद अनस अनीश याहिया आपको दिखेंगे, जो आपको वहां पर आपने देखा था कि जिस तरीके से ये आपको बाकी मुकाबलों में भी आपको ये दिखे थे। इसके अलावा सेमीफाइनल का जो मुकाबला होगा, नीचे आप देख रहे होंगे सेमीफाइनल टू वीमेंस 200 मीटर में हिमा दास ये दिखेंगी आपको बारह बज के तिरपन, यानी कि कल के डेट में देर रात मुकाबला। यहां से आपको मेडल की पूरी की पूरी उम्मीद है, क्योंकि हिमा दास को 200 मीटर में पकड़ना तकरीबन तकरीबन नामुमकिन रहता है। तो यहाँ पर मेडल जरूर कंफर्म मुझे तो लग रहा है, बाकी आपको क्या लग रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके अलावा इसके बाद के अगर हम मुकाबलों की बात करें तो बैडमिंटन के मुकाबले शुरू होंगे, जहां इंडिया मेडल जीतने के प्रबल दावेदार जरूर रहता है और उम्मीद भी करेंगे इस हिस्से से हमें ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो गोल्ड मेडल आए। तो यार हम शुरुआत करते हैं बैडमिंटन के Round of 16 के मुकाबलों की। यहाँ पर आपको त्रिशा जॉली, गायत्री गोपीचंद दिखेंगी और इनका मुकाबला चार बज के दस मिनट से शुरू होगा। उसके अलावा Round of 16 के मुकाबले में मेन सिंगल में किदाम्बी श्रीकांत भी आपको दिखेंगे, इनका मुकाबला जो है वो साढ़े पाँच बजे होगा। इन्होंने कल एक तरफा जीत हासिल की थी श्रीकांत ने भी। इसके अलावा अगर हम बात करें Round of 16 में वीमेन सिंगल में पीवी सिंधु आपको दिखेंगी, ये इनका जो मुकाबला होगा छः बज के दस मिनट पर। कल इन्होंने भी एक तरफा जीत हासिल की थी, आज इनका मुकाबला युगांडा से होगा। तो उम्मीद ये भी है कि आज के मुकाबले में भी आसानी से जीत हासिल कर लेंगी और आगे के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। इसके अलावा हम बात करें तो Round of 16 में मेन सिंगल में लक्ष्य सेन का मुकाबला है, जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी के साथ उतरेंगे ग्यारह बजकर बीस मिनट, यानी थोड़ा लेट ये मुकाबला है। इसके अलावा Round of 16 में अगर हम बात करें तो भारत के आकर्षी कश्यप का मुकाबला ग्यारह बजकर बीस मिनट पर, इनका भी ग्यारह बजे के बाद है। इसके अलावा Round of 16 में ही चिराग शेट्टी, सात्विक साईराज का भी मुकाबला है मेंस डबल्स में, जहां पर इनका मुकाबला 12 बजे तकरीबन कल के डेट में ये मुकाबला आ जाता है। तो ये सारे बैडमिंटन के मुकाबले थे। बाकी इसके बाद का जो इवेंट है उस पर हम सभी की नजरें होंगी, क्योंकि यहाँ के जो फर्स्ट सेशन आप ऊपर देख रहे होंगे तीन बजे यहाँ से मुकाबले शुरू होंगे और आज ही इसमें दो दूसरा राउंड मुकाबला होगा, नीचे आप देख रहे होंगे साढ़े नौ बजे के बाद, इसमें आपको पूरे पूरे मेडल भी मिलेंगे। तो आज ही हमारे लिए इतने सारे मेडल मिलेंगे, इसको हम बताते हैं आपको। मेंस फ्री स्टाइल 125 केजी में आपको मोहित ग्रेवाल दिखेंगे भारत के। उसके अलावा हम देखें 65 केजी में बजरंग पुनिया दिखेंगे, जिनसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं गोल्ड की। पीछे आपने तस्वीर भी इनकी देखी होगी। उसके अलावा अगर हम बात करें 86 कैटेगरी में दीपक पुनिया होंगे और उसके अलावा 57 केजी में अंशु मलिक, उसके अलावा 68 केजी में दिव्या काकरम होंगी, बासठ केजी में साक्षी मलिक जो साक्षी मलिक होंगी जो ओलंपिक पदक विजेता हैं। तो ये सारे आज हमारे रेसलर जो हैं वो उतर रहे हैं मैदान पर, हमें उम्मीद रहेगी कि यहाँ से हमें गोल्ड ज़्यादा से ज़्यादा दिलाएं। तो यहाँ पर चांस रहेगा कि जो हमारी मेडल जो दिख रहे थे हम सातवें स्थान पर, शायद हो सकता है कि हम तेजी से ऊपर आएँ। तो आज उम्मीद रहेगी कि इन मुकाबलों पर हमें जीत हासिल हो। आपको पूरी जानकारी लगातार इस पर मिलेगी Sports Yaari पर। बाकी के इवेंट की अगर हम बात करें तो स्क्वॉश के मुकाबले जो हैं वो Quarter-final में आप देखिए, क्वार्टर फाइनल्स women's doubles में आपको जोशना चिनप्पा दिखेंगी दीपिका पल्लिकल के साथ। ये मुकाबला होगा कनाडा के कनाडा के अगेंस्ट होगा। ये मुकाबला साढ़े दस बजे खेला जाएगा। तो यहाँ पर भी उम्मीदें रहेंगी ये मुकाबला जीतकर आगे के लिए क्वालिफाई करो, हमारा जो मेडल है वो भी यहाँ धीरे धीरे पक्का हो जाए। Round of 16 में आप देखिए मेंस डबल्स में यहाँ पर आपके सेथिल कुमार अभय सिंह के साथ होंगे और ये मुकाबला स्कॉटलैंड के खिलाफ होगा। पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर यह मुकाबला खेला जाएगा। यहाँ पर भी उम्मीद रहेगी कि स्क्वैश में ये खिलाड़ी भी बेहतर करें। Quarter-final में अगर हम बात करें तो दीपिका पल्लिकल, सौरभ घोषाल जो भारत के बेस्ट जोड़ी है, इनके जो मुकाबले हैं वो खेले जाएंगे बारह बजे तकरीबन कल की डेट में ये मुकाबला आ जाएगा। तो उम्मीद करेंगे कि यहाँ पर भी हम मेडल जीतें और बेहतरीन करें। तो इस पर भी नज़रें रहेंगी और आपको अपडेट तो कहाँ मिलेगी, सिर्फ एक ही जगह है Sports Yaari पर। तो ये स्क्वैश के मुकाबले, बाकी का जो आप देखेंगे हॉकी का मुकाबला, यहाँ तो सबसे ज़्यादा नजरें रहेंगी क्योंकि विमेंस सेमीफाइनल मुकाबला होगा और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया ये कड़ा मुकाबला रहेगा। बारह बज के पैंतालीस देर रात ये मुकाबला है और यहाँ पर भी हम देखेंगे क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम तगड़ी है, वहाँ से किस तरीके से जीतेंगे उसको इंडिया को देखना होगा, किस तरीके से प्रदर्शन रहता है, इसकी आपको कवरेज मिलेगी और उम्मीद करेंगे कि यहाँ से जीतकर हमारा हॉकी में मेडल पक्का हो। तो ये आज के इवेंट थे, उनकी जानकारी थी और इसमें पूरी पूरी उम्मीद है कि आज हमारी जो जो मेडल तालिका है वहाँ पर हमें ज़्यादा से ज़्यादा मेडल मिले, क्योंकि रेसलिंग अपने रेसलर आ रहे हैं तो उम्मीद करेंगे कि वहाँ पे मेडल भी ज़्यादा दिलाएं। बाकी बैडमिंटन के मुकाबले हैं, वहाँ पर उम्मीद रहेगी कि आगे के लिए क्वालिफाई करें, मेडल कहीं कहीं ना कहीं थोड़ा सा वहाँ से भी कंफर्म हो। जैसे हमने कल आपको बताया कि बॉक्सिंग में जिस तरीके से हमारे बॉक्सर ने ज़बरदस्त पंच लगाए, क्योंकि चारों बॉक्सर जो उतरे थे रिंग में, चारों ने जीत हासिल की और आगे के लिए क्वालिफाई की और हमारा मेडल भी कंफर्म हो गया। तो ये बॉक्सिंग से कल के लिए अच्छी खबर थी। बाकी हमने आपको बताया कि जिस तरीके से जो weight lifting, para weight lifting में सुधीर ने हमें गोल्ड मेडल जिताया, कल देर रात का ये मुकाबला था। मुरली श्रीशंकर ने भी लॉन्ग जंप में अगर बात करें तो उन्होंने भी सिल्वर मेडल जीतकर अपने आप में इतिहास रचा, क्योंकि इससे पहले अगर हम बात करें तो एथलेटिक्स में इस तरीके में मेडल नहीं आए थे, आए भी थे तो बहुत पहले की बात है। सुरेश बाबू ने आपको तकरीबन उन्नीस सौ अठहत्तर में लॉन्ग जंप में मेडल दिलाया था। तो ये खबरें थी आज के इवेंट की और कल के इवेंट की कुछ जानकारियों की। बाकी आपको क्या लगता है कि आज कौन-कौन से इवेंट पे हम मेडल जीत सकते हैं और आपका जो, जो भी फेवरेट गेम है जरूर उस पर नजर बनाए रखिएगा। बाकी आपको क्या लगता है कि कौन से इवेंट में हम मेडल जीतेंगे, कौन से खिलाड़ी पर आपकी सबसे ज्यादा नजरें रहेंगी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही हमारी जो कॉमनवेल्थ गेम की कवरेज है आपको कैसी लग रही है उस पर भी अपनी राय जरूर दें। इसके अलावा हम क्या सुधार कर सकते हैं उसके बारे में भी बताइए। इसके अलावा अगर आपने अभी तक, सबसे ज़रूरी बात यह, अगर आपने अभी तक Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ Sports Yaari को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो उस पेज को जरूर लाइक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।